Hello sun moon and rising Aquarius, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके न्यू मंथ की रीडिंग है जून 2024 और ये एक जनरल रीडिंग होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती। आप सिर्फ उन मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स सी कि क्या मैसेजेस आते हैं आ, आपके लिए, और मेरे हेवंस Dream Tarot चैनल को फॉलो करें for live sessions. So let's start. Let's see के क्या मैसेजेस आते हैं फॉर aquarius. aquarius के लिए क्या मैसेजेस हैं फॉर जून 2024। aquarius के लिए क्या मैसेजेस हैं फॉर जून 2024। अंडरनीथ आपके पास है empress. Okay, empress, the chariot. Yes, कोई पर्सन है जो कि जिसने पास में आप आपको नो कांटेक्ट में रखा, ब्रेकअप सिचुएशन रहा आपका जिस पर्सन से, जिसके साथ आप स्टक फील करते रहे, वॉक अवे किया आपने, ब्रेकअप रहा, नो कांटेक्ट सिचुएशन रही, और जिसने अब कभी भी अपने इमोशंस को जो है वो एक्सप्रेस नहीं किया, उस पर्सन की तरफ से आपको एक अपॉलोजी आ सकती है अगेन से रिलेशनशिप स्टार्ट करने के हवाले से, और इस बार जो है वो सारे डिफरेंसेस को भूल कर आपको एक स्टेबिलिटी देने के लिए के हवाले से सोच सकते हैं। इसके अलावा ये आप भी हो सकते हैं कि आप जो हैं अब उस पर्सन के साथ दोबारा से स्टार्ट करना चाहते हैं जिसको आपने नो कांटेक्ट में रखा, जिससे अपने फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं की, तो अब आप दोबारा से उस पर्सन के साथ स्टार्ट लेना चाहते हैं अपनी लाइफ में। या फिर कोई गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है कि वो पर्सन प्रेग्नेंट हैं, अगर आप मैरिड हैं तो आपके पार्टनर प्रेग्नेंट हो सकते हैं, जिसके बाद आपकी रिलेशनशिप में न्यू स्टार्ट हो रहा है। या फिर नाइट ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, तो यह थोड़ा सा स्लो प्रोसेस चल रहा है। अगर ये प्रेगनेंसी न्यूज़ है तो डेफिनेटली आपको आफ्टर नाइन मंथ इसका जो है वो रिज़ल्ट मिलेगा, तो ये एक स्लो प्रोसेस ही है। लेकिन अगर ये गुड न्यूज़, यस, इसमें कुछ डिलेज़ हैं कि हो सकता है आपने कहीं पे इन्वेस्ट किया है और आपकी ग्रोथ जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम ले रही है। फर्स्ट वीक में आपको बहुत ज़्यादा स्लो फेज़ देखने को मिल सकता है अपनी ग्रोथ के ऊपर, और बहुत ज़्यादा डिलेज़ और इंतज़ार आपको देखने को मिल सकता है। सेकेंड वीक में फोर ऑफ पेंटिकल, तो यस, आप अपने इमोशंस को हाइड कर रहे हैं, अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं, या फिर आपकी ग्रोथ या प्रॉफिट इतना नहीं हो रहा, आपने किसी कहीं पर इन्वेस्ट किया है, किसी बिज़नेस में इन्वेस्ट किया है और वहाँ पे इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा, तो सेकंड वीक में आपको थोड़े से अपने एक्सपेंसेस कम करने पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा सोच समझ के मनी एक्सपेंड करना होगा। और यहाँ पे यस, लाइक like, हो सकता है आपको कहीं से स्टेप बैक मिला है या तो आपकी फाइनेंशियल हालात इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन आप अपनी स्ट्रेंथ पे काम कर रहे हैं, अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए आपने बहुत ज़्यादा अपने मनी को जो है वो कम खर्च खर्ची पर अपने आप को लगाया हुआ है। इसके अलावा अगर आपको किसी पर्सन की तरफ से कमिटमेंट का, का इंतज़ार है, वो कमिटमेंट नहीं आ रही है, तो आप बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हो सकते हैं, लेकिन अपने अपने अंदर एक स्ट्रेंथ ला सकते हैं। अपने अंदर एक स्ट्रेंथ लाएंगे, अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे और अपने इमोशंस को आप बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे और लाइक किसी के भी सामने ओपन अप नहीं होना चाहते। आप पहले चाहते हैं कि ये बैड साइकिल एंड हो, उसके बाद ही कुछ नया स्टार्टअप लेना चाहते हैं। यस, हो सकता है कोई नई ऑफ़र आपके पास आ रही है लेकिन आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और जिस पर्सन से आप चाह रहे हैं कमिटमेंट वो बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है, ये भी सिचुएशन हो सकती है कुछ लोगों के लिए। सेकंड वीक में हो सकता है आप बहुत ज़्यादा स्टॉक करें किसी को, कोई नया पर्सन अगर आपकी लाइफ में आ रहा है तो आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश करेंगे बहुत ज़्यादा उसके सोशल मीडिया से, और इसके अलावा अपने पास पर्सन को स्टॉक कर सकते हैं और उनके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, क्योंकि आपको उनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है या कोई न्यूज़ आपको मिल सकती है किसी किस्म की। Let's see why this page of swords is here. So let's see कि यहाँ पर आपके लिए पेज ऑफ सोर्ड्स क्यों है, कैप्रिकॉन्स के लिए यहाँ पे page of swords, sorry Aquarius के लिए यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स क्यों है, not Capricorn, it's Aquarius reading. So Aquarius के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स क्यों है यहाँ पर, please universe guide me. Okay, yes, आप अपने पास्ट पर्सन को बहुत ज़्यादा स्टॉक कर सकते हैं या कोई आपका पर्सन, पास्ट पर्सन जो है वो आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक कर सकता है, आपके साथ अगेन से एक रिलेशनशिप में आना चाहते हैं। अगेन से यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, तो डेफिनेटली हो सकता है आपको पास्ट मेमोरीज़ बहुत ज़्यादा रिकॉल हो रही हैं या सोशल मीडिया पे आपकी कोई पिक्चर्स हैं या आपके पार्टनर की पिक्चर्स हैं, तो आप उनको देखकर अपनी पास्ट मेमोरीज़ जो है वो रिकॉल कर सकते हैं फोर्थ वीक में। इसके अलावा आप कुछ इन्फॉर्मेशन भी गैदर करना चाह रहे हैं अपने पर्सन की तरफ से, कि के पास से, या उनके उनकी इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं, तो फोर्थ वीक में आप मेरे को इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और फोर्थ वीक में आपके पास है थ्री ऑफ पेंटिकल्स, तो आपके वर्क प्लेस में बहुत अच्छा टाइम हो सकता है। अगेन से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग आपकी क्रिएट हो सकती है, चाहे वर्क प्लेस हो चाहे आप के पार्टनर के साथ है। सो आप एक चांस उनको देने के लिए तैयार हो सकते हैं फोर्थ वीक में, और अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए आपको मिल सकता है। यस, ग्रोथ। सो यहाँ पर ग्रोथ है, अगेन से ग्रोथ आपकी लाइफ में आ सकती है या फिर इस रिलेशनशिप में ग्रोथ हो सकती है। यस, आप सेकंड चांस दे रहे हैं अपने पार्टनर को अगेन से, और दोबारा से आपकी अंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो सकती है उस पर्सन के साथ और ये रिलेशनशिप ग्रो कर सकता है। और इसके अलावा अगर आपने जहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स की थी वहाँ डिले आ रहे थे तो फोर्थ वीक में आपको दोबारा से चांस मिल सकता है कि आप ग्रोथ कर ले सकते हैं अपने बिज़नेस में, या फिर आप आपने आप कोई प्रोजेक्ट कर रहे थे अपने वर्क प्लेस पे विथ टीम वर्क कर रहे थे उसमें, तो वहाँ पर आपको दोबारा से चांस मिल सकता है कि आप उसको करें और ग्रोथ हासिल करें अपने वर्क प्लेस पे। सो, देख लेते हैं कि रोमांस एंजल ऑरेकल की तरफ से आपके लिए क्या एडवाइजेज हैं, यूनिवर्स आपको क्या guidance देना चाह रहा है aquarius. यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या guidance है। Let go of control issues, pay attention to the red flag, signs are cautioning you. तो यस, यहाँ पर let go of control issue. So यहाँ पर आपको रेड फ्लैग्स पे जो है वो अगर कोई ख़तरा आपको महसूस हो रहा है अपने किसी सिचुएशन में तो आप अपने आप को क्लोज्ड ऑफ करें, ठीक है। और आपने अपने आप को कंट्रोल किया हुआ है, अगर किसी सिचुएशन में डिले आप खुद कर रहे हैं, अपने इमोशंस को ज़ाहिर नहीं कर रहे, तो ये ये आप ना करें। अगर कोई नया पर्सन आपके पास आ रहा है तो आप उसको उसके ऊपर बहुत ज़्यादा शक कर रहे हैं, मतलब आपको यकीन नहीं है उसकी आ, उसके ऊपर, उस पर्सन के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे, इसलिए आप बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश करें। अगर ये पास्ट पर्सन भी है, नया पर्सन जो भी है, आप जस्ट अपने आप को कंट्रोल करें, अपने इमोशंस को कंट्रोल करें, तो ये सब आपको लाइक ये सब आपके एडवाइजेज हैं, तो शायद आपको ये करना चाहिए। ट्रू लव, तो यस आपको फिर ये फाइंड आउट हो सकता है कि ये आपका ट्रू लव है। एडवाइस ये है कि अगर आप बहुत ज़्यादा कंट्रोल करें अपने आप को या आप बहुत ज़्यादा शक करें तो ऐसा ना करें, क्योंकि ये आपका ट्रू लव हो सकता है। सो लेट्स सी कि आपके लिए ओवरऑल एडवाइस क्या है और एडवाइजेस क्या हैं।
It's time to release negativity. तो ये टाइम है कि आप अपनी नेगेटिविटी को रिलीज़ करें। अगर आपने बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी अपने माइंड में रखी थी जिसकी वजह से आप डिले कर रहे थे सिचुएशंस को, तो एंड ऑफ द मंथ में हो सकता है आप जो है वो एक चांस दे सकते हैं। चाहे कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी आपके पास आ रही है, चाहे कोई जॉब अपॉर्चुनिटी भी आपके पास आ रही है, तो आप उस पर शक, मतलब आपको ये था कि शायद ये आपके लिए नहीं है, ये आपके लिए सही नहीं है, तो आप बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन करें। तो इसलिए आपको कहा जा रहा है कि चांस तो लें कम अज़ कम, तो आपको ग्रोथ भी मिलेगी। ब्रिंग लव इनटू सिचुएशन। तो यस, अगर आ, आपके जो लव लाइफ है उसमें आप लव नहीं लेके आ रहे, तो उस, उसको लव से हैंडल नहीं कर रहे, प्यार से हैंडल नहीं कर रहे, तो आपको प्यार से हैंडल करना चाहिए। So that was your reading. If it resonates you, please let me confirm and comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.